हेलो बच्चों, हम बात कर रहे थे एप्लीकेशन ऑफ Gauss theorem की। Gauss theorem हमने बताई थी और उसके दो एप्लीकेशन हमने बताया था, electric field due to infinite sheet of charge और electric field due to infinite long straight wire. आज और एक दो एप्लीकेशंस हैं, electric field intensity due to a charge spherical shell. देखिए, आपसे spherical shell बोले या कंडक्टिंग स्फीयर बोले, मतलब शेल ना हो, पूरा जो है भरा हुआ स्फीयर है, मतलब ठोस है, वो सॉलिड है, लेकिन वो आपका कंडक्टिंग स्फीयर है, तो same topic you will study here. I am going to start spherical shell. जरा समझिएगा, हमने कहा सपोज ये एक spherical shell है, spherical shell, shell मतलब खोखली होती है या खोखली होता है या खोखला होता है, जो भी आप बोले, और its radius is capital R, charge plus Q is given to it. तो प्लस क्यू जो चार्ज होगा वो इसमें यूनिफॉर्मली चारों तरफ डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है। और ये मान के हम चलेंगे कि ये एक जो आइसोलेटेड माना जाता है, आइसोलेट मतलब होता है चारों तरफ बढ़ जाना चार्ज का, और ये मान चलेंगे कि पूरा का पूरा चार्ज उसके सेंटर पे केंद्रित है, ठीक है। अब इसकी वजह से आपको electric field निकालना है, किस पॉइंट पे, वो पॉइंट आउटसाइड the sphere हो सकता है, वो ऑन the sphere हो सकता है और वो इनसाइड the sphere हो सकता है। तो फर्स्ट केस हम लेके चल रहे हैं कि फर्स्ट केस जो आपका पॉइंट है वो कहां पर है, आउटसाइड the sphere, यानी एक्सटर्नल पॉइंट पे निकालने हम जा रहे हैं। External point at distance R from O, at distance R, और जो आर है वो कैपिटल आर से बड़ा है। कैपिटल आर से बड़ा होने का मतलब ही होता है वो पॉइंट कहां पर है, वो इसके बाहर है, आउटसाइड है, ठीक है। एट एक्सटर्नल पॉइंट हम निकालने जा रहे हैं, ठीक है, R from O, from O. जरा समझिएगा, वो पॉइंट यहां कहीं है, यहां भी हो सकता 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 है। तो हमने जैसा कि बताया था कि जिस पॉइंट पे आपको निकालना है आपको एक गॉसियन सरफेस खींचनी पड़ेगी, वो सिमेट्रिकल हो अच्छी बात है, और अच्छी क्या बात, हम सिमेट्रिकल सरफेस ही खींचेंगे और वो उस पॉइंट से होकर जानी चाहिए। तो हमने एक गॉसियन सरफेस खींची, एक गॉसियन सरफेस खींची कॉन्सेंट्रिक टू ओ, ओ की ओ कॉन्सेंट्रिक है, ठीक है, और जो इस पॉइंट से होकर पास हो रही है जिस पॉइंट पे आपको electric field निकालना है, और इसकी डिस्टेंस क्या है, इस डिस्टेंस इसकी है स्मॉल are, ठीक है। इस पॉइंट पे निकाला, ये पॉइंट यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है। जैसा कि प्रोसेस बताया गया है, जो आपने डायग्राम बनाया उसके बारे में थोड़ा सा थ्योरी लिख लेंगे। हमने क्या किया कि यहां पर एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया। एरिया एलिमेंट क्या है, डीएस, और electric field भी इसके पैरेलल होगा। तो ये गॉसियन सरफेस है, हम शॉर्ट में लिख रहे हैं गॉसियन स्फीयर है या गॉसियन सरफेस है, जनरल सरफेस ना समझिएगा। तो सबसे पहले हम एक्सटर्नल पॉइंट पे निकालने जा रहे हैं। सबसे पहले एक छोटे से पार्ट से हम electric field निकालने जा रहे हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो electric flux through small area element, small area element निकालने जा रहे हैं। यही तरीका हमने जितने भी प्रोसेस हैं सब में तरीका एक ही है, ठीक है। तो उसको हमने माना डी फाई ई, क्या वैल्यू होगी, ई डॉट डी एस। चूंकि ये सिमेट्रिकल सरफेस है और साफ-साफ दिख रहा है कि ई और डी एस दोनों पैरेलल हैं, the angle between E and D S will be zero, so its value will be E D S cos zero, cos zero will be one, तो ये हो गया ई डी एस। ये क्या निकला, electric flux through the small surface, small surface area element. अब हम बात कर रहे हैं कि electric flux passing through the whole Gaussian surface. तो electric flux through whole Gaussian surface, whole Gaussian surface. तो क्या करेंगे इसका, इसको हम फाई ई मान लेंगे और इसका इंटीग्रेट कर देंगे ई डॉट डी एस या ई डी एस का, ठीक है। ई बाहर आ जाएगा और डी एस का मतलब होता है इसका पूरा सरफेस एरिया। ये चूंकि स्फीयर है तो स्फीयर का एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर। ये फ्लक्स हमने निकाला, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब गॉस साहब के बारे में बात करेंगे कि गॉस ने फ्लक्स का फॉर्मूला क्या दिया था। देखिए, by Gauss theorem, by Gauss theorem, देखिए ये आपका गॉसियन सरफेस है, ये पूरा का पूरा जो चार्ज आपने दिया है ना वो कहां पर माना जा रहा है, सेंटर पे, और पूरा का पूरा इस गॉसियन सरफेस के अंदर है। तो गॉस साहब क्या कहते हैं कि phi E will be one upon epsilon naught times of Q. हमने कहा phi E will be this, ये कह रहे हैं फाई will be this, तो दोनों तो बराबर हैं, हम भी कोई गॉस से कम थोड़ी हैं। गॉस ने अपने हिसाब से निकाला, हमने अपने हिसाब से निकाला। तो बाई इक्वेशन वन एंड टू, एक second, by equation one and two दोनों के फाइज को आपस में बराबर कर दीजिए, दोनों का जो सरफेस एरिया है उसको इक्वल कर दीजिएगा, फ्लक्स को ना सरफेस एरिया, फाई को इक्वल कर दीजिएगा, यानी E into four pi R square is equal to one upon epsilon naught times of Q. तो ई की वैल्यू क्या हो गई, one upon four pi R square Four pi epsilon naught Q upon R square. ये electric field निकला कहां पर? एक्सटर्नल पॉइंट पे। कितनी डिस्टेंस पर? आर डिस्टेंस पर। कहां से? सेंटर से। चार्ज कितना दिया? कैप प्लस क्यू। किसको दिया? इस वाले स्फीयर को। कहां पर आपने एज्यूम किया? उसके सेंटर पे एज्यूम किया। ठीक है, तो ये निकला। अब हमने माना कि अगर sigma is the surface charge density, if sigma is the surface charge density, sigma is the surface charge density, surface charge density कैसे निकलेगा? देखिए इस, इसका मतलब क्या होता है, यूनिट एरिया में जो आपने चार्ज दिया है, यूनिट एरिया में कितना चार्ज दिया है? सिग्मा। तो अगर मैं एरिया से मल्टीप्लाई कर दूं तो आपको टोटल चार्ज मिल जाएगा। किसकी टोटल एरिया आप लेंगे? भाई जिसको हमने चार्ज दिया। गॉसियन सरफेस को मैंने चार्ज नहीं दिया है, हमने इस वाले स्फीयर को चार्ज दिया है, तो इसकी एरिया से हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या मिल गया? टोटल चार्ज मिल गया। तो इस क्यू की वैल्यू उठा दें और इक्वेशन नंबर वन में रख दें तो सिग्मा के टर्म में आपका टॉपिक आ जाएगा। तो putting the value of Q in equation number three, putting word गलत होता है लेकिन मैथमेटिक्स में थोड़ा बहुत ग्रामर चलती है इसलिए हम लिख रहे हैं। Putting the value of Q in equation three, तो E is equal to क्या आएगा? One upon four pi epsilon naught into, ये क्या आया? Sigma into four pi R capital R square upon capital R square, ये कट गया। तो E is equal to क्या आ गया? ये फोर पाई कट जाएगा, sigma upon epsilon naught. Sorry, हाँ सॉरी नहीं, ठीक है, ये यही आएगा ना, हाँ ठीक, ओके। तो ये आपका electric field निकला। क्या इसमें आर है? नहीं है, इसका मतलब ये सिग्मा पर डिपेंड कर रहा है। तो हमारे पास ये आपका जो रिजल्ट निकला वो outside the spherical shell निकला है। कुछ गलत कर गए हमको लगता है, sorry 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 sorry, बहुत बड़ा सॉरी। ये आपका स्मॉल आर स्क्वायर है और ये आपका कैपिटल आर स्क्वायर है, ये स्मॉल आर स्क्वायर है, ये कैपिटल आर स्क्वायर है, इसलिए कैंसिल नहीं होगा। ठीक है, तो ये आएगा आपका sigma upon epsilon naught into capital R square upon small R square. तो ये रिजल्ट आपका निकला एट एन एक्सटर्नल पॉइंट। ठीक, अब जरा इसको कहीं नोट कर लीजिए, इसका हम इस्तेमाल करेंगे। देखिए एक्सटर्नल पॉइंट पे डायग्राम रब नहीं करेंगे।
<clears throat> एक्सटर्नल पॉइंट पे बाद में नोट करते हैं, ये याद रखिएगा। अब सेकंड केस हम लेके चल रहे हैं, सेकंड केस। अब यही पॉइंट जो आपका P था वो अगर लौट के आ गया इस स्फीयर के ऊपर, तो स्मॉल आर की जगह कैपिटल आर रख दीजिए, और सबको तो सेम है क्योंकि ऑलरेडी आप चार्ज कहां मान रहे हैं, सेंटर पे। तो अगर सेकंड केस है on the surface, on the surface of sphere, यानी स्मॉल आर की वैल्यू क्या है, कैपिटल आर के इक्वल है। तो इक्वेशन थ्री में और इक्वेशन फोर में आप स्मॉल आर की वैल्यू कैपिटल आर रख दीजिए। तो लिखिए by equation three and four, by equation three and four क्या होगी ई की वैल्यू, ई की वैल्यू आएगी one upon four pi epsilon naught Q upon capital R square is equal to, यहां रखोगे तो आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट जाएगा, तो आएगा सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट। तो ये कांस्टेंट वैल्यू आ गई, ठीक, कहां पर, on the surface of sphere, sphere के सरफेस पे निकल आई। अब तीसरा पॉइंट हम लेके चल रहे हैं कि जो पॉइंट आपका P था वो अगर इनसाइड द स्फीयर हो तब क्या होगा। देखिए ध्यान से, थर्ड केस आएगा inside the sphere, internal point में। थर्ड केस आएगा inside the sphere, inside the sphere मतलब small R is less than capital R. अब जरा समझिएगा, ये आपका पॉइंट कहां पर आ गया, यहां कहीं अंदर आ गया, तो ये यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है। तो हमने क्या किया, स्मॉल आर रेडियस लेकर के हमने एक गॉसियन सरफेस यहां भी खींच दी, ठीक है, थोड़ा डायग्राम गोल बना लीजिएगा। तो ये स्मॉल आर दूरी अब है थर्ड केस में। तरीका वही होगा कि इसका छोटा सा एरिया एलिमेंट लेंगे, ये ई होगा, ये डीएस होगा। तो जब इलेक्ट्रिक फ्लक्स, अब एक एक स्टेप नहीं शो करेंगे, ऑलरेडी बाहर हम दिखा चुके हैं। तो ये गॉसियन सरफेस है, ये क्या है, ये भी गॉसियन सरफेस हमने खींचा है। तो electric flux through the whole Gaussian surface, the whole Gaussian surface, जिसको कि फाई कहते हैं, close integral E dot D S कहते हैं। और अब जरा देखिए ध्यान से, आपने चार्ज को यहां कंसीडर तो किया था, एक्चुअल में चार्ज कहां था, एक्चुअल में चार्ज इस शेल के बाहर फैला हुआ था, तो इसका मतलब इसके अंदर चार्ज जीरो था।
बाहर चार्ज था, तो जब चार्ज बाहर होता है तो इनसाइड में फ्लक्स क्या होता है, जीरो। यानी कि ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, E D S cos zero is equal to zero, तो electric field क्या होता है, जीरो। यानी किसी भी spherical shell के अंदर electric field हमेशा जीरो होता है। मतलब जरा समझिएगा, अगर कोई कार में बैठा हुआ है और एकदम से बिजली गिर जाए तो कार के ऊपर सरफेस पे तो electric field होगा, लेकिन उसके अंदर electric field नहीं होगा, उसके अंदर का व्यक्ति सेफ रहेगा। शर्त एक है कि कार को छुए ना। अब आप कहेंगे छुए कैसे नहीं, तो बैठे हुए हम, तो मत बैठो, और हटे कहां से, तो अब आप जानो, एक स्टूल रख लो कार के ऊपर, बिजली गिरी स्टूल पे बैठ गए जाकर के, ये हो नहीं सकता प्रैक्टिकली, फिलहाल उसके अंदर electric field नहीं होगा। तो ये आपके तीन केसेस हो गए, ठीक है। अगर यही हमने कहा कंडक्टिंग स्फीयर होता, तो आप जानते हैं कंडक्टिंग स्फीयर में क्या होता है, जो भी आप चार्ज देते हो वो आउटसाइड द सरफेस चला जाता है, यानी सरफेस के बाहर फैल जाता है, अंदर चार्ज नहीं होता। तो अल्टीमेटली जब अंदर electric field आप निकालोगे तो क्या निकलेगा, जीरो निकलेगा, ठीक है। तो इनसाइड द ये जो कंडक्टिंग स्फीयर भी यही टॉपिक प्रूफ किया जाएगा, सेम बिल्कुल डिटो यही होगा, ठीक है। अब जरा एक चीज समझिए यहां पर, अगर ई और आर के साथ कैसा लफड़ा है उसका ग्राफ कैसे आप खींचोगे, जरा देखिएगा। पहले तो तीनों फार्मूले लिखें आप कि आउटसाइड, इनसाइड और ऑन द स्फीयर। देखिए जब आउटसाइड जो हमने निकाला, आउटसाइड वाला फार्मूला वो निकाला है E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square या sigma upon epsilon naught capital R square upon small. ये ध्यान रखिए कैपिटल आर कांस्टेंट है, ठीक है। जब हमने ऑन द सरफेस निकाला, ऑन द सरफेस, तो ई की वैल्यू निकली है one upon four pi epsilon naught Q upon capital R square या सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट, यहां पर भी पूरी वैल्यू कांस्टेंट है, ठीक। और इनसाइड जब निकाला है तो वैल्यू क्या निकली है, जीरो। अब जरा देखिए electric field और डिस्टेंस के बीच में मैं ग्राफ खींचने जा रहा हूं, समझने की कोशिश करिएगा। ये आपका स्फीयर था, जानबूझ के बनाया जा रहा है, इसको आपने प्लस क्यू चार्ज दिया था, ये इसका रेडियस था, ठीक है। हमने क्या किया, इस ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ये दूरी को रिप्रेजेंट करता है, ये electric field को रिप्रेजेंट करता है, ये सेंटर है, यहां दूरी जीरो, यानी हम अंदर हैं, अंदर है तो electric field जीरो, यहां पर electric field जीरो, यहां तक जब हम आएंगे तो electric field क्या होगा, जीरो। तो आपको यहां पर एक डार्क लाइन खींच देनी है। आप जानते हैं एक्स एक्सिस पर वाई का मान जीरो होता है, तो यहां पर आर तो बढ़ रहा है लेकिन ई जीरो है, ठीक है। जब हम बिल्कुल कैपिटल आर के बराबर आ गए तो वैल्यू क्या आ गई, एक constant sigma upon epsilon naught, थोड़ी सी वैल्यू आई है, ये वैल्यू आई, कितनी आई है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। अब आगे बाहर निकले, बाहर निकले तो आप देख रहे हैं कि स्मॉल आर नीचे स्क्वायर में आ रहा है, यानी आर बढ़ेगा तो वन अपॉन आर स्क्वायर की वैल्यू घटेगी, तो electric field घटता जाएगा ऐसे, ठीक है। यहां से यहां तक जीरो, यहां से कांस्टेंट वैल्यू, यहां से घटती जाएगी वैल्यू। तो ये आपका electric field due to a charge spherical shell या कंडक्टिंग स्फीयर, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक इसका है जो कि लास्ट टॉपिक है इसका, डायग्राम हम यही बनाएंगे, इसी से काम चल जाएगा। Electric field due to a uniformly charge non conducting sphere. जो कंडक्टिंग स्फीयर था ना, कंडक्टिंग स्फीयर में पूरा चार्ज बाहर फैल जाता था, नॉन कंडक्टिंग में जहां चार्ज आप देंगे वहीं पे वो बैठा रहेगा, खिसकने की जगह उसके पास है नहीं। हमने चार्ज का बैठ गया, यहां पर बैठ गया। कंडक्टिंग होता तो दूसरे चार्ज जब आता तो वो अपोज करता, हम नहीं इसको आने देंगे, बोले बाहर निकल, तो वो बाहर निकल जाता, ठीक है। उसको अपोज करते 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 रिपेल होते होते आउटसाइड द सरफेस हो सकता है, उसके बाहर हो जा नहीं सकता, मजबूरी उसकी है। तो नॉन कंडक्टिंग में पूरे स्फीयर में चार्ज फैल जाएगा, ठीक है। तो अब ये आता है non conducting sphere, charged non conducting sphere, non conducting sphere. पहले जरा समझ लीजिएगा, राइटिंग बड़ी गंदी है, बनाने की कोशिश करते हैं फिर भी अब इस उम्र में तो नहीं बदल सकती, समझने की कोशिश करिएगा। डायग्राम पहले से आप बना चुके हैं। हमने कहा इस पूरे स्फीयर की रेडियस कितनी थी, कैपिटल आर। हमने इसको क्यू चार्ज दिया है जो पूरे स्फीयर में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है, पूरे वॉल्यूम में फैलेगा। तो हमने पहले मान लिया कि let rho be the volume charge density, volume charge density. Volume charge density का मतलब होता है यूनिट वॉल्यूम में दिया गया चार्ज, वो रो है। अब देखिए, अगर रो एक वॉल्यूम का चार्ज है, आपने किसको दिया है, ये कैपिटल आर वाले स्फीयर को, तो अगर मैं इसके वॉल्यूम से four upon three pi R cube से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या मिल जाएगा, क्यू। तो क्यू की जगह क्या ले सकते हैं, rho into four pi R cube by three. ये हम इस्तेमाल करेंगे, रिजल्ट इसको अपने मन में याद रखिएगा, ठीक। अब ये बाद में भी हम निकाल सकते थे, हमने पहले निकाल लिया। अब आप पहले जा रहे हैं एक्सटर्नल पॉइंट पे, फर्स्ट केस लेके चल रहे हैं, first case at external point, external point जो आपने आर डिस्टेंस पे पॉइंट माना है that is outside the sphere, यानी small R is greater than capital R. बिल्कुल प्रूफ वही होगा तो पीछे आपने किया था, बिल्कुल डिटो वही हम प्रूफ करेंगे, केवल क्यू की वैल्यू चेंज हो जाएगी, ठीक है। देखिए तो electric flux through The small area element, small area element d phi E is equal to क्या होगा, ई डॉट डी एस, यानी E D S cos zero, यानी ई डी एस हो जाएगा। जब निकालेंगे electric flux through whole Gaussian surface phi E, तो इसको क्या करेंगे, क्लोज इंटीग्रल कर देंगे ई डी एस का, तो आएगा E into four pi R square. ये हमारा फार्मूला है। ये क्वेश्चन टू डाल दो क्योंकि क्यू आपने पहले से निकाल रखा है। क्यू को थोड़ा दिमाग में रखिएगा, इसका यूज करेंगे हम, ठीक है। अब गॉस साहब ने क्या कहा था, क्योंकि हमने जैसा बताया कि हम कोई गॉस से कम नहीं है, हम गॉस का नियम यूज करेंगे। By Gauss Law फ्लक्स का फार्मूला होता है one upon epsilon naught times of Q. तो इक्वेशन टू में जो हमने अपने मेथड से निकाला और ये गॉस साहब ने बताया, दोनों के इक्वेट कर दो, तो by equation two and three ये क्या हो जाएगा, E into four pi R square is equal to Q upon epsilon naught. तो ई की वैल्यू आएगी one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये electric field हमने निकाला है गॉस से, ठीक है। अब ऐसा करो, इक्वेशन वन से क्यू का मान रख दीजिएगा। By equation one putting the value of Q, by equation one putting the value of Q, इसको इक्वेशन नंबर फोर डाल दो, putting the value of Q, तो यहां से ई क्या निकलेगा, E is equal to one upon four pi epsilon naught into, देखो वन अपान आर स्क्वायर लिखा रहने दो, स्मॉल आर है, ध्यान रखिएगा। क्यू का मान क्या भी निकाला है, rho into four pi R cube by three, right. देखो फोर पाई से फोर पाई कट जाएगा, तो रो अपान थ्री एप्सिलॉन अलग कर दो और R cube upon R square अलग कर दो। ये electric field निकलेगा आउटसाइड रो के टर्म में, और ये है क्वेश्चन नंबर फाइव, ये रो के टर्म में और ये क्यू के टर्म में, ठीक है। देखें यही आ रहा, ये गलती हो जाती कभी कोई लिखने में वैल्यू, हाँ ठीक है। अब हम लिखेंगे on the surface, on the surface जब आ जाएंगे तो स्मॉल are की जगह यहां कैपिटल आर कर दीजिएगा, तो on the surface of sphere, second case आएगा on the surface of sphere, second case आएगा on the surface of sphere, surface of sphere यानी small r is equal to capital R. तो इक्वेशन 4 और 5 में वैल्यू रख दीजिएगा, by equation 4 and 5, 4 and 5, तो ई की वैल्यू क्या होगी? देखो ये 4 ऑलरेडी लिखा है, इसी में लिखे दे रहे हैं। ई की वैल्यू क्या होगी? यहां कैपिटल आर स्क्वायर आ जाएगा और यहां रखोगे तो यहां आर स्क्वायर आएगा, एक आर कटेगा तो rho R upon 3 epsilon naught. ये आपका electric field निकला है ऑन द सरफेस, ठीक है। अब जरा इन साइड में थोड़ा लफड़ा है, इन साइड समझिएगा। थर्ड केस क्या है? इनसाइड द स्फीयर। ये spherical shell नहीं है, ये non conducting sphere है। अगर कंडक्टिंग स्फीयर होता, अब आप कहेंगे साहब नॉन कंडक्टिंग को चार्ज कहां दिया जा सकता है? क्यों भाई, लकड़ी में चार्ज नहीं होता? चार्ज होता है, वो मूवमेंट नहीं करता है, वो जहां पे रख दो वहां रखा रहता है, ठीक है, उसका इफेक्ट भी होता है अपना। तो थर्ड केस हम लेके चल रहे हैं, third case inside the sphere, inside the sphere. जरा समझिएगा, ये इनसाइड द स्फीयर है, पूरे को आपने क्यू चार्ज दिया है, वो पूरे स्फीयर में फैला हुआ है, तो क्या इसमें वही चार्ज होगा? जी नहीं, यहां कुछ चेंज हो जाएगा क्यू डैश, यानी ये जो गॉसियन सरफेस है इसने कितना चार्ज इंक्लोज कर रखा है? Q dash. हमने मान लिया कि let this Gaussian surface enclosed charge is equal to कितना है? Q dash. अब हमने तो चार्ज क्यू दिया है, अब क्यू डैश की वैल्यू कैसे निकालना जरा समझिएगा। अगर मैं जितना मैंने चार्ज दिया है, जिसको दिया था, उसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दें हम, तो आपको रो मिलता है, ठीक है। मैं जिसका चार्ज निकालना चाहता हूं क्यू डैश, और इसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दें आप, तो तभी रो मिलता है। तो ये भी रो है और ये भी रो है, नहीं है, इन दोनों को इक्वेट कर दो तो Q dash is equal to क्या आएगा? Q upon four upon three pi capital R cube into four upon three pi small r cube. Four upon three cut जाएगा तो Q R cube upon R cube, ये क्यू डैश की वैल्यू आएगी। अब इस गॉसियन सरफेस से हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालने जा रहे हैं, डायरेक्ट निकालेंगे, इसमें अब विद स्मॉल एलिमेंट कुछ कोई लफड़ा नहीं है। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स मैं टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकाल रहा हूं। Total electric flux enclosed by Gaussian surface. तो क्या होगा, phi E is equal to close integral E D S is equal to E dot D S कर दो, is equal to Q dash upon epsilon naught. बस ये क्यू डैश यहां पर आ गया, ठीक है। अब क्यू डैश की वैल्यू रखेंगे हम, तो ये आ जाएगा आपका ई डी एस हो गया है four pi small R square और one upon epsilon naught, Q dash की वैल्यू कितनी है, rho small R cube upon capital R cube. एक मिनट, तो देखिए क्या होगा, ई की वैल्यू क्या आएगी, इसको इधर ले जाओ, one upon four pi epsilon naught, इधर है rho R cube upon R square into R cube, ये आर स्क्वायर है, एक आर से आर कट जाएगा, तो ये आ जाएगा one upon four pi epsilon naught rho R upon R cube. ये electric field हुआ। देखो जरा ध्यान से, ये इन साइड में आर ऊपर है स्मॉल are, और चेंज भी स्मॉल are हो रहा है, ठीक है। ये आपका प्रूफ हुआ। अब जरा इसका ग्राफ समझ लो, डायग्राम रब करते हैं हम। अब ग्राफ ई और आर के बीच में खींचने के लिए क्या करेंगे, देखिए हमने जब आउटसाइड निकाला, आउटसाइड, तो electric field की वैल्यू आई one upon four pi epsilon naught Q upon R square आई, और दूसरी जो वैल्यू हमने लिखी वो आई है rho upon, rho upon F, sorry ये दूसरा लिख रहे हैं हम, rho upon three epsilon naught, rho upon three epsilon naught R cube upon R square, R cube upon R square. ये आउटसाइड हुई है। ऑन द सरफेस जो निकली है, ऑन द सरफेस जो निकली है वो कैपिटल आर, ये स्मॉल are था, कैपिटल आर रखा था, तो ई की वैल्यू निकली थी one upon four pi epsilon naught Q upon capital R square is equal to rho R upon three epsilon naught, और इनसाइड ये लिख ली है। अब जरा ग्राफ समझिएगा इसका, थोड़ा सा लफड़े वाला ग्राफ है। ये स्फीयर था जिसको आपने चार्ज दे रखा था, इसकी रेडियस थी कैपिटल आर, हमने इसको electric field का एक्सिस माना, इस डिस्टेंस को हमने, सॉरी इसको हमने, इसको आर माना। जरा समझिएगा, जिस समय आर जीरो था उस समय electric field कितना था, जीरो था। आर को जीरो किया, यहाँ पर स्मॉल are है ना, ये तो डिस्टेंस, ये स्मॉल are है ना, जिसमें आर जीरो था electric field भी जीरो थी, आर को जीरो रखिए, इनसाइड है आप। आर को वन किया तो electric field कुछ मिली, बढ़ी, टू में बढ़ी, बढ़ते बढ़ते कहां तक गई, ऑन द सरफेस ये वैल्यू आ गई। देखिए ऑन द सरफेस हमने कहा कि electric field की वैल्यू ये है, ये वैल्यू है electric field की, नहीं?
और यहां से यहां तक गए तो ये वैल्यू ऐसे बढ़ी, ठीक, ये बढ़ गई, लीनियरली बढ़ेगी क्योंकि आर की पावर वन है, और जब बाहर निकले आर बढ़ाया तो नीचे आर स्क्वायर है, तो ये ऐसे घटती जाएगी। ग्राफ समझ में आ गया? वही चीज इधर भी बना सकते हैं आप, अगर इधर चाहें तो ये वैल्यू हो गई, ये electric field हो गया, ये बढ़ेगा पहले और फिर ऐसे घटेगा। तो ये graph between R and E है, ये electric field को रिप्रेजेंट करता है और ये डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करता है। तो इस प्रकार से Gauss theorem हमने दो तीन चार वीडियोस करीब उसमें बनाए हैं हमने, उसको हमने ख़त्म किया है, उसको पढ़ लीजिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट थ्योरम है, बोर्ड एग्जामिनेशन में एग्जामिनर की बड़ी प्यारी बड़ा प्रिय थ्योरम है, ठीक है। इसके बाद आगे हम बात करेंगे। Okay, thank you.